એક બે મિનિટ ચાલે ને આમ તેમ। पंच परमेष्ठी को भावपूर्वक वंदन। सभी धर्म प्रेमी भाइयों और बहनों को मेरा जय जिनेंद्र। आज का हमारा विषय है, धर्म क्या है, धर्म की उपयोगिता क्या है, धर्म क्यों करना, किस लिए करना और किस प्रकार करना। एक श्रावक जो सामायिक करता है, प्रतिक्रमण करता है, जप तप करता है, पूजा अर्चना करता है, विविध प्रकार की धार्मिक क्रियाएँ करता है, तो उन क्रियाओं को क्यों करता है, किस लिए करता है और उन क्रियाओं को करने के पीछे का उनका उद्देश्य क्या है, यही सब आज जानेंगे। तो एक बार एक आचार्य भगवंत ने युवकों के लिए एक शिविर का आयोजन किया। अब इस प्रकार शिविर का आयोजन करने के पीछे का उनका उद्देश्य क्या था कि आज के युवक धर्म को जाने, धर्म को समझे, धर्म की उपयोगिता को समझे और अपने जीवन में धर्म का आचरण करें। शिविर की शुरुआत हुई। आचार्य भगवंत ने आचार्य भगवंत ने युवकों से कहा कि आप सबको धर्म आराधना करनी चाहिए। थोड़ी देर में एक युवक ने आचार्य भगवंत से प्रश्न किया कि आप मेरे एक प्रश्न का उत्तर दीजिए कि जब मैं भोजन करता हूँ तो मेरी भूख शांत होती है, मुझे तृप्ति मिलती है। जब मैं पानी पीता हूँ तो मेरी प्यास छिपती है। जब मैं वॉक करने जाता हूँ तो मैं अपने आप को फ्रेश फील करता हूँ। मैं कोई स्पोर्ट्स खेलने जाता हूँ तो मैं अपने आप को एनर्जेटिक फील करता हूँ। थोड़ी देर के लिए फ़ोन में अगर मैं अपने फ्रेंड्स के साथ बात करता हूँ तो उतने समय के लिए मुझे लगता है कि मेरी सारी परेशानियाँ ख़त्म हो गई है। मैं कोई भी काम करूँ, मैं अगर जॉब में जाता हूँ तो वहाँ पर भी मुझे सैलरी मिलती है। कोई भी काम करूँ मुझे उसका प्रतिफल मिलता ही मिलता है। लेकिन आप ये बताइए कि धर्म करने से मुझे क्या मिलेगा?
धर्म मैं क्यों करूँ और किस लिए करूँ? आप कहते हैं कि अगर थोड़े समय के लिए भी मैंने वांचन किया, मैंने स्वाध्याय कर लिया, तो उससे मेरे जीवन में क्या फ़र्क पड़ेगा? मेरे जीवन में ऐसा क्या बदलाव आ जाएगा? तो अगर धर्म का मुझे कोई फल प्रत्यक्ष रूप से दिखाई नहीं देता है तो मैं फिर धर्म करूँ क्यों? ये प्रश्न केवल उस युवक का नहीं, बल्कि हजारों लाखों व्यक्ति के मन में ये प्रश्न है कि धर्म करे तो क्यों करे। आचार्य भगवान ने कहा, धर्म धर्म सब कोई कहे, धर्म न जाने कोई, धर्म मर्म जाने बिना धर्म कहाँ से होए। धर्म धर्म सब कोई कहे, धर्म न जाने कोई, धर्म मर्म जाने बिना धर्म कहाँ से होए। इतनी सुंदर बात उन्होंने बताई कि धर्म की बातें तो सब करते हैं, लेकिन जब तक हम धर्म के मर्म को नहीं जानेंगे, धर्म क्या है, धर्म की उपयोगिता क्या है, धर्म का अर्थ क्या है, धर्म का मर्म क्या है, जब तक हम ये नहीं समझेंगे तब तक धर्म होगा कहाँ से। तो सबसे पहले हमें ये जानना है कि धर्म क्या है, धर्म की डेफिनेशन क्या है। धर्म की डेफिनेशन क्या है? वत्थु सहावो धम्मो, अर्थात वस्तु के स्वभाव को धर्म कहा गया है। अब जो दो शब्द है, वस्तु और स्वभाव, इन दोनों को हमें समझना है कि वस्तु क्या है, वस्तु कितनी है। अगर किसी से पूछा जाए कि इस संसार में कितनी वस्तुएं हैं तो क्या कहेंगे कि भाई बहुत सारी वस्तु दिखाई देती है। घर में अगर नज़र जाए तो घर में फर्नीचर है, बाहर में पेड़ पौधे हैं, पशु पक्षी हैं, नदी है, पर्वत है, कितनी सारी वस्तुएं हैं। लेकिन मुख्य रूप से वस्तुएं कितनी हैं? मुख्य रूप से तो वस्तुएं सिर्फ दो ही हैं, जीव और अजीव। जीव और अजीव के अलावा तीसरी कोई वस्तु इस संसार में नहीं है। जितनी भी वस्तु हमें दिखाई देती है, जिन भी चीज वस्तुओं को हम आंखों से देखते हैं, वो सारी वस्तुएं क्या है? वो जीव में है कि अजीव में है? तो अजीव में है। जीव जिसे हम कहते हैं आत्मा, अजीव जिसे हम कहते हैं पुद्गल, जड़, मैटर, नॉन लिविंग थिंग, और जीव आत्मा लिविंग थिंग। एक व्यक्ति हमारे सामने खड़ा है तो उस व्यक्ति के शरीर को हम देख पाते हैं, तो शरीर क्या है?
क्या वो जीव है? वो शरीर जिसे हम अपनी आँखों से देखते हैं वो भी एक अजीव है, पुद्गल है। लेकिन उस शरीर के भीतर जो आत्मा है वो जीव है, वो चेतना है, वो चैतन्य है। इसीलिए आँखों से हम जो कुछ भी देख सकते हैं वो सारा क्या है? अजीव है, पुद्गल है। तो जीव और पुद्गल ये दो वस्तुएँ इस संसार में है। तो जीव का लक्षण क्या है? जीव का स्वभाव क्या है? वस्तु को जानने के बाद वस्तुएँ मुख्य रूप से सिर्फ दो हैं, जीव और अजीव। अब हमें स्वभाव को समझना है। तो जीव का स्वभाव क्या है और अजीव का स्वभाव क्या है? जीव की प्रॉपर्टीज क्या है, अजीव की प्रॉपर्टीज क्या है? जीव के लक्षण क्या है, अजीव के लक्षण क्या है? जीव यानी कि आत्मा। तो आत्मा का स्वभाव क्या है? ज्ञान, दर्शन, सुख, वीर्य, क्षमा, दया, करुणा, परोपकार, सहिष्णुता, ये सारे आत्मा के स्वभाव है, जिसे हम गुण भी कहते हैं। आत्मा के गुण, आत्मा का स्वभाव। और पुद्गल, अजीव, तो उसका स्वभाव क्या है, उसके गुणधर्म क्या है, उसकी प्रॉपर्टीज क्या है? तो क्या कहा? वर्ण, गंध, रस, स्पर्श, संस्थान, ये सारे अजीव का गुणधर्म है। कोई भी अजीव, कोई भी पुद्गल को ले लीजिए, उसका आकार है, उसमें स्प-, उसका स्पर्श है, उसमें गंध है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज क्या है, किसकी है? अजीव तत्व की है। आत्मा अरूपी है, आत्मा में न वर्ण है, न गंध है, न रस है, न स्पर्श है, न संस्थान है। इसलिए आत्मा को अरूपी कहा गया और अजीव को रूपी कहा गया। हमारा मुख्य विषय है जीव तत्व। तो आत्मा का स्वभाव क्या है? क्षमा, दया, करुणा, ज्ञान, वीर्य, दर्शन, सुख आदि आत्मा का स्वभाव है। तो फिर स्वभाव का ऑपोजिट, स्वभाव के ऑपोजिट को हम क्या कहते हैं? विभाव। तो विभाव क्या है? क्रोध, मान, माया, लोभ, राग, द्वेष, ईर्ष्या, अदेखाई, छल, कपट, ये जो सारे परिणाम है, ये है विभाव दशा। अब हमें ये सोचना है कि स्वभाव में रहने से जीव सुखी होगा या विभाव दशा में रहने से जीव सुखी होगा।
हम पूरा समय स्वभाव दशा में रहते हैं कि विभाव दशा में रहते हैं? जिस प्रकार पानी का स्वभाव है शीतलता, पानी को कितना भी गर्म कर दिया जाए, जब तक अग्नि के साथ उसका संयोग है तब तक वो गर्म रहेगा। जैसे ही अग्नि का संयोग दूर हो जाएगा, पानी अपने मूल स्वरूप को, अपने मूल स्वभाव को प्राप्त करता है, क्योंकि पानी का स्वभाव शीतलता है। अग्नि का स्वभाव उष्णता है। ठीक उसी प्रकार आत्मा का स्वभाव क्या है? क्षमा, दया, करुणा, ज्ञान, दर्शन, सुख और वीर्य। अगर कोई भी व्यक्ति, क्रोधी से क्रोधी व्यक्ति, अगर वो गुस्से में रहना भी चाहे तो सोचिए पूरे दिन में क्या वो 24 घंटे गुस्से में रह सकता है? कुछ क्षण के लिए तो वो शांत होगा, होगा और होगा। क्यों? क्योंकि क्रोध आत्मा का स्वभाव नहीं है, क्रोध आत्मा की विभाव दशा है। मगर एक व्यक्ति 24 घंटे क्या शांत रह सकता है? तो रह सकता है, क्योंकि शांत उसका स्वभाव है, आत्मा का स्वभाव है। हम पूरा दिन विभाव दशा में रहते हैं और हम सोचते हैं कि हमें शांति का अनुभव नहीं होता, हम अशांति का अनुभव करते हैं। जो मेंटल पीस हमें मिलनी चाहिए वो मेंटल पीस नहीं मिलती। इतनी अधिक सुख सुविधा होने के बाद भी हम उस मेंटल पीस का अनुभव नहीं कर पाते। क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि स्वभाव में रहने के बजाय हम पूरे दिन विभाव दशा में ही रहते हैं। ये तो वैसी बात हो गई कि एक व्यक्ति करेला का जूस पी रहा है और आशा रख रहा है कि मुझे मिठास का अनुभव होगा। एक व्यक्ति कड़ी धूप में खड़ा है और वो आशा रख रहा है कि मुझे हिमालय जैसी ठंडी का अनुभव होगा। क्या होगा? नहीं। हम भी क्या करते हैं, पूरे दिन विभाव दशा में रहते हैं और सोचते हैं कि हमें मेंटल पीस मिले, हमें आनंद का अनुभव हो, हमें सुख का अनुभव हो, हमें शांति का अनुभव हो, मगर होगा नहीं होगा। इसीलिए अब धर्म इस शब्द को समझने के बाद, धर्म की डेफिनेशन को समझने के बाद कि वस्तु स्वभावो धम्मो, वस्तु के स्वभाव को धर्म कहा गया है। अब दूसरा जो महत्वपूर्ण शब्द है वो हमें समझना है कि धर्म क्रिया क्या है। क्या धर्म और धर्म क्रिया दोनों एक है कि अलग-अलग है? कोई भी व्यक्ति जब हम देखते हैं कि वो अधिक मात्रा में धर्म क्रियाएं उसके जीवन में चल रही है, तो हम क्या करते हैं कि ये व्यक्ति अत्यंत धार्मिक है, हम कहते हैं। एक व्यक्ति सामायिक करे, प्रतिक्रमण करे, तपश्चर्या करे, पूजा अर्चना करे, तो ये सारी क्या है? धर्म क्रिया है।
लेकिन एक श्रावक जो ये सारी धर्म क्रियाएँ करता है तो इन सारी धर्म क्रियाओं को करने के पीछे का उसका उद्देश्य क्या है? अगर किसी को पूछा जाए कि आप इतनी सारी धर्म क्रिया क्यों करते हैं तो वो क्या कहेंगे? कि कर्म निर्जरा करने के लिए, भगवान की आज्ञा है इसके लिए। मगर धर्म क्रिया करने के पीछे का सही उद्देश्य क्या है? सही उद्देश्य यही है कि धर्म क्रिया के माध्यम से धर्म को प्राप्त करना, स्वभाव को प्राप्त करना और स्वभाव में स्थिर रहना। सोचिए, सामायिक धार्मिक क्रिया है। हम सामायिक करते हैं तो सामायिक करने के पीछे का हमारा उद्देश्य क्या है? सामायिक करने के पीछे का उद्देश्य है समता गुण को प्राप्त करना। समता गुण क्या है? आत्मा का स्वभाव है। धर्म और धार्मिक क्रिया दोनों अलग है। धार्मिक क्रिया करने के पीछे का उद्देश्य है धर्म को प्राप्त करना, स्वभाव को प्राप्त करना और स्वभाव में स्थिर रहना। तो सामायिक करने के द्वारा क्या करना है? समता गुण को प्राप्त करना है। समता का अर्थ क्या है? समभाव में रहना, अर्थात न्यूट्रल फीलिंग्स रखना। इसका अर्थ है कि चाहे फेवरेबल सिचुएशन हो, चाहे अनफेवरेबल सिचुएशन हो, दोनों सिचुएशन में न्यूट्रल फीलिंग्स रखना। कोई प्रशंसा करे तब भी न्यूट्रल, कोई अपमान करे तब भी न्यूट्रल, लाभ हो तब भी न्यूट्रल और नुकसान हो तब भी न्यूट्रल। भगवान महावीर के साथ क्या हुआ? जब इंद्र उनकी प्रशंसा करते हैं तब भी न्यूट्रल, जब चंड कौशिक उनको डंक देता है तब भी न्यूट्रल। अनुकूलता में राग न होना और प्रतिकूलता में द्वेष न होना, ये है संभाव। हाँ, हम बात करते हैं तो लगता है कि बात करना आसान है, लेकिन इस गुण को जीवन में अप्लाई करना अत्यंत डिफ़िकल्ट है। डिफ़िकल्ट तो है, लेकिन इसी के लिए तो हमें पुरुषार्थ भी करना है। आज सो, सोचिए कि लॉकडाउन की जो सिचुएशन बनी है, क्या आसान है घर में रहना? No shopping, no outing, no get together, no restaurant, no malls. सोचिए इतने दिनों तक घर में बैठे रहना क्या हम सबके लिए आसान है? मगर फिर भी हम प्रयत्न कर रहे हैं, फिर भी हम घर में बैठे हैं। तो जो डिफ़िकल्ट है उसके साथ हम क्या कर रहे हैं?
फिर भी हम प्रयत्न कर रहे हैं। ठीक उसी प्रकार अगर हम चाहते हैं कि हमारा आध्यात्मिक विकास हो, अगर हमारे जीवन में समता गुण आए, अगर हम स्वभाव में स्थिर रहना चाहते हैं तो हमें पुरुषार्थ तो करना ही पड़ेगा। भले ये डिफिकल्ट तो है, लेकिन practice makes man perfect. Practice करते करते ही एक दिन ऐसा आता है कि हमें उसमें सफलता प्राप्त होती है। तो दिन में तीन चार हम सामायिक कर लेते हैं और इतनी सारी सामायिक प्रतिक्रमण करने के बाद भी हम सोचते हैं कि जो हमें आनंद की अनुभूति होनी चाहिए, इतनी सारी धर्मक्रिया करने के बाद भी वो हमें आनंद की अनुभूति नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि इतनी सारी धर्मक्रिया करने के बाद भी हमें जो स्वभाव में स्थिर रहना है वो स्वभाव में न रहते हुए हम विभाव दशा में ही चले जाते हैं। तो हमें प्रयत्न हमें क्या करना है कि बार-बार हमारी आत्मा विभाव दशा की ओर जाएगी। हमें क्या करना है? पुरुषार्थ करके, प्रयत्न करके वापस हमारी आत्मा को स्वभाव में लाकर स्थिर करना है। हम प्रतिक्रमण करते हैं तो प्रतिक्रमण एक धार्मिक क्रिया है। तो प्रतिक्रमण करने के पीछे का उद्देश्य क्या है? हम प्रतिक्रमण क्यों करते हैं? प्रतिक्रमण करने के पीछे का उद्देश्य है कि जब हम प्रतिक्रमण करते हैं तो उसमें हम अपने पापों की आलोचना करते हैं। सभी जीवों से जिनको हमने दुख दिया, तकलीफ दी, पीड़ा दी, उन सभी जीवों से हम क्षमा याचना करते हैं। तो प्रतिक्रमण करने के पीछे का उद्देश्य है क्षमा गुण को प्राप्त करना, क्योंकि क्षमा आत्मा का स्वभाव है। अगर प्रतिक्रमण रोज करते हैं मगर क्षमा गुण का विकास नहीं हो पाता तो क्या होगा कि क्रिया के माध्यम से धर्म का जो प्रवेश हमारे जीवन में होना चाहिए वो धर्म का प्रवेश हमारे जीवन में नहीं हो पा रहा है। इसीलिए शांति का अनुभव, आनंद की अनुभूति हमें नहीं हो पा रही है। अर्जुन माड़ी का दृष्टांत हम सब जानते हैं। सोचिए कि अर्जुन माड़ी ने इतने जीवों की हत्या की, क्या उन जीवों की हत्या अर्जुन माड़ी ने की थी? अर्जुन माड़ी के शरीर में तो यक्ष ने प्रवेश किया था। जितनी हत्याएं हुई वो यक्ष के द्वारा हुई। उस यक्ष ने अर्जुन माड़ी के शरीर का उपयोग किया। जब अर्जुन माड़ी ने भगवान के पास दीक्षा ली और जब वो राजगृही नगरी में गोचरी के लिए जाते हैं, उन्हें क्या गोचरी मिली? गोचरी के बदले उन्हें क्या मिला? उन्हें पत्थर मिले, लाठी मिली, अपशब्द मिले, गाली गलोच मिले।
अगर अर्जुन माड़ी चाहते तो राजगृह छोड़ के कहीं और भी जा सकते थे, एक ऐसी जगह जहाँ उन्हें कोई ना जानता हो और वहाँ सुखपूर्वक वो अपना संयम जीवन पसार कर सकते थे। वे जब गोचरी के लिए जाते थे, कोई राजगृह नगरी का एक भी घर ऐसा नहीं था जिसके परिवार का कोई एक भी सदस्य की हत्या अर्जुन माड़ी के हाथों ना हुई हो। अर्जुन माड़ी अपनी सफाई भी दे सकते थे कि जो हत्या हुई वो मैंने नहीं की, मुझे तो पता भी नहीं है कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, मेरे भीतर में जो यक्ष था उसका ये सारा किया धरा है। मगर उन्होंने क्या सोचा कि यक्ष ने मेरे शरीर को ही क्यों चुना? बहुत सारे शरीर थे, किसी भी शरीर में यक्ष प्रवेश कर जाता और उसको जो करना था वो कर लेता, लेकिन मेरे शरीर में ही क्यों? उन्होंने अपनी गलती सोची, अपने कर्म का उदय सोचा और समभाव से क्या किया, सहन किया और क्षमा, सब जीवों के साथ क्षमा। और इस परिस्थिति का उन्होंने किस तरह से कर्म के उदय को किस तरह से उन्होंने उस परिस्थिति में किस प्रकार संभव रखा। तो कहने का अर्थ क्या है कि हमारी सामायिक दो घड़ी की होती है, चार घड़ी की होती है, ज़्यादा से ज़्यादा हम छः आठ घड़ी की कर लेते हैं। मगर अर्जुन माली की सामायिक जाओ जीव की थी, क्योंकि वे संयमी थे। तो समता गुण का सोचिए उन्होंने विकास किस तरह से किया। प्रतिक्रमण डेली करते थे, तो प्रतिक्रमण के द्वारा क्षमा याचना का गुण, आलोचना का गुण कि मेरे द्वारा जिन जिन जीवों की हिंसा हुई उन सभी जीवों की मैं क्षमा याचना करता हूँ। तो धर्म क्रिया के माध्यम से हमें धर्म को प्राप्त करना है। हम तपश्चर्या करते हैं, तो तपश्चर्या करने के पीछे हमारा उद्देश्य क्या है? एक व्यक्ति ने अट्ठाई की, क्या इसलिए हमें भी अट्ठाई करनी है? एक व्यक्ति ने मांस क्रमण किया तो क्या इसके लिए हमें भी करना है? हम तपश्चर्या करते तो उसके पीछे का हमारा उद्देश्य क्या है? सहनशीलता के गुण को प्राप्त करना, सहनशीलता के गुण का विकास करना। हमारे भीतर तो ये सारे गुण है, मगर वो सारे गुण कर्म के लेयर से ढके हुए हैं। उस गुणों को हमें प्रकट करना है, उस गुणों का हमें विकास करना है। जब हम तपश्चर्या करते हैं तो कौन से भाव से करते हैं?
कौन से भाव रखने चाहिए? एक छोटा सा छोटा तप करते समय भी हमें कौन से भाव रखने चाहिए? यही कि मेरी आहार संज्ञा टूटे और मुझे भी अनाहारक पद की प्राप्ति हो। अनाहारक का अर्थ है कि आत्मा आत्मा को क्या आहार की आवश्यकता है? नहीं, शरीर को आवश्यकता है। आत्मा तो अनाहारी है। क्या सिद्ध भगवान आहार करते हैं? नहीं करते। तो मुझे भी इस प्रकार अनाहारी पद की प्राप्त हो और आहार संज्ञा मेरी टूटे। और तपश्चर्या में जो हम सहन करते, हम भूख को सहन करते हैं, हम प्यास को सहन करते हैं। अगर शरीर में कोई अशाता उत्पन्न हो तो उस अशाता को भी हम सहन करते हैं। तो तपश्चर्या के द्वारा सहनशीलता के गुण का विकास, ये हमारा लक्ष्य होना चाहिए। हो क्या रहा है कि हम इतनी सारी धर्म क्रिया करते हैं, लेकिन यही सारी धर्म क्रिया अगर समझपूर्वक की जाए, क्योंकि अगर धर्म क्रिया हो रही है साथ में अगर हमारे आत्मिक गुणों का विकास नहीं हो रहा है तो ये क्रिया केवल जड़ क्रियाएँ बनकर रह जाती है, जिससे पुण्य तो मिलेगा, पुण्य तो बंधेगा, लेकिन जो आध्यात्मिक विकास होना चाहिए वो विकास हमारा नहीं हो पाता है। अब प्रश्न ये है कि हम जब धर्म क्रियाएँ करते हैं, जब हम ये जानते हैं कि स्वभाव में स्थिर रहना है और विवाह दशा से दूर रहना है, तो जो गुणों का प्रगटीकरण है, हमारे भीतर अनंत गुण है, मगर उस गुणों के प्रगटीकरण में बाधक तत्व कौन से हैं? हम स्वभाव में रहना चाहते हैं मगर स्वभाव में रह नहीं पाते हैं और विभाव दशा में चले जाते हैं। क्यों? इसके पीछे का कारण क्या है? तो सूर्यगणांग सूत्र में भगवान ने कहा, कोहम च माणम च तहेव मायम लोहम चौथम अजत्थ दोसा एयाणिवंता अर्हा महेसी न कुवई पावम न कारवई। इसका अर्थ ये है कि भगवान ने क्रोध, मान, माया, लोभ को आध्यात्मिक दोषों के रूप में बताया। ये आध्यात्मिक दोष है। इसका अर्थ क्या है कि आध्यात्मिक विकास में बाधक तत्व, हमारा आध्यात्मिक विकास नहीं हो रहा है, गुणों का प्रगटीकरण नहीं हो रहा है, हम स्वभाव में स्थिर नहीं रह पाते हैं, उसके पीछे का कारण क्या है? क्रोध, मान, लाया, माया और लोभ, ये चार जो आध्यात्मिक दोष है, ये बाधक तत्व है। तो हमें पुरुषार्थ क्या करना है? इन कषायों के उदय को निष्फल करना। और ये चार कषाय क्या है?
मोहनीय कर्म। आठ कर्म में से कौन सा कर्म राजा है? मोहनीय कर्म। परमात्मा कहते हैं कि मोहनीय कर्म राजा है, अगर राजा को जीत लिया जाए तो सारी जो सैनिक है, छोटे मोटे जो सैनिक है, वो तो अपने आप नियंत्रण में आ जाएँगे। तो हमारा प्रयत्न क्या होना चाहिए? मोहनीय कर्म को नियंत्रण करना, कषायों के उदय को निष्फल करना। अब दूसरा प्रश्न ये है कि जैसे हमने कल बात की कि श्रावक का एक महत्वपूर्ण कर्तव्य क्या है? सुनना। तो श्रावक क्या सुनता है? जिनवाणी को सुनता है, शास्त्र का श्रवण करता है और शास्त्र श्रवण के द्वारा तत्व के ज्ञान को प्राप्त करता है। तो प्रश्न ये उपस्थित होता है कि सुनना, जिनवाणी को सुनना, सत्संग करना, स्वाध्याय करना, शास्त्र का अभ्यास करना, ये भी तो सब एक धार्मिक क्रिया है। तो ये सब करने से मुझे क्या लाभ होगा? स्वाध्याय करने से और जिनवाणी का श्रवण करने से मुझे क्या लाभ होगा? तो हम जब शास्त्र श्रवण करते हैं तो उससे जो महत्वपूर्ण लाभ हमें होता है वो ये कि हमारी अज्ञानता दूर होती है। जैसे जैसे धार्मिक अभ्यास हमारा बढ़ते जाता है, वैसे वैसे हमारा अज्ञान दूर होते जाता है, क्योंकि धार्मिक अभ्यास के द्वारा ही सही समझ हमें प्राप्त होती है। हमें क्या करना, क्यों करना, किस लिए करना, आत्मा के हित में क्या है, आत्मा के अहित में क्या कर, क्या है, क्या करने से हमारा हित होगा, क्या करने से हमारा अहित होगा, क्या करने से हमारी गति सुधरेगी और क्या करने से हमारी गति बिगड़ेगी, ये सारी जानकारी हमें शास्त्रों के स्वाध्याय से प्राप्त होती है। इस संसार में प्रत्येक जीव सुखी होना चाहता है, कोई भी जीव इस संसार में दुखी होना नहीं चाहता। परिस्थितिवश अगर कोई दुख जीवन में आ भी जाता है तो उसे मन से कोई भी नहीं इच्छता। सब चाहते हैं कि हम दुख से मुक्त हो। एक नास्तिक व्यक्ति को ले लीजिए, बड़े से बड़े नास्तिक व्यक्ति को ले लीजिए, जो जिसके जीवन में धर्म का कोई मोल है ही नहीं, जो धर्म को बेकार की वस्तु समझता है, जिसको धर्म के साथ कोई लेना देना ही नहीं है, ऐसे नास्तिक व्यक्ति को ले लीजिए। अगर उसको, उसके जीवन को, अगर उसके बारे में हम जानेंगे तो हमें पता चलेगा वास्तव में वो नास्तिक व्यक्ति भी धर्म को ही चाहता है, सुख को ही चाहता है। कैसे?
वो नास्तिक व्यक्ति नहीं चाहता कि कोई उसे धोखा दे, कोई उसके साथ विश्वासघात करे, कोई उसके घर में चोरी करे, कोई उसको झूठ बोले, कोई उसके साथ गद्दारी करे, कोई उसको दुख दे, कोई उसको पीड़ा दे, कोई उसको कष्ट दे, कोई उसके साथ अन्याय करे। ये ऐसा कुछ भी नहीं चाहता। वो यही चाहता है कि सब उसके साथ अच्छे से अच्छा व्यवहार करे, सब उसको सहयोग दे, सब उसको सपोर्ट करे। सोचिए, एक नास्तिक व्यक्ति भले वो कहता है कि मुझे धर्म के साथ कोई लेना देना नहीं है, लेकिन वो जो सारी इच्छाएँ करता है वो क्या है? धर्म का ही तो स्वरूप है, धार्मिक आचरण ही तो है। तो अल्टीमेटली वो भी धर्म को चाहता है, मगर अच्छा चाहता तो है। हम सब क्या चाहते हैं कि हमारे साथ सब अच्छा व्यवहार करे, हमारे साथ सब अच्छा हो। अच्छा चाहते हैं, लेकिन जब अच्छा करने की बात आती है तो अच्छा करना नहीं है, लेकिन अच्छा हम सब चाहते हैं। तो प्रत्येक जीव इस संसार में सुख चाहता है, लेकिन कभी हमने सोचा कि हम दुखी हो रहे हैं, जो जीवन में, हमारे जीवन में जो दुख है, उस दुख के पीछे का कारण क्या है? दुखे केण कड़े, अर्थात दुख किसने दिया, दुख का कारण क्या है? परमात्मा ने कहा जीवेण कड़े, अर्थात दुख का कारण जीव आत्मा स्वयं है। तो कैसे, किस प्रकार से आत्मा स्वयं दुख का कारण है? तो उत्तराध्ययन सूत्र में कहा, जावंत अविद्या पुरिसा सव्यते दुख संभवा लुपंती बहुसो मूढ़ा संसारमी अनंत है। इसका अर्थ ये है कि इस संसार के सभी जीव आधि व्याधि उपाधि से ग्रस्त है। सभी जीव दुख, दुखी है और उनके दुख के पीछे का कारण क्या है? जीव की अज्ञानता। आज प्रत्येक जीव दुखी है, उसका कारण है उसकी अज्ञानता। अज्ञानता के कारण ही हम सब दुखी हैं। और अज्ञानता को दूर करने का श्रेष्ठ उपाय क्या है? जिन वाणी का श्रवण, शास्त्रों का श्रवण, सत्संग और शास्त्रों का अभ्यास, जिन वाणी का अभ्यास, तत्वों के ज्ञान को प्राप्त करना, क्योंकि तत्वों के ज्ञान को प्राप्त करने से ही सही समझ प्राप्त होगी और सही समझ के द्वारा ही हमारी अज्ञानता दूर होगी, जो कि दुखों की जड़ है, जो कि दुखों का कारण है।
अब अज्ञानता क्या है, इस शब्द को समझना है। अज्ञानता शब्द से हम सब परिचित हैं, जिसे हम मिथ्यात्व भी कहते हैं। तो अज्ञानता का अर्थ है गलत मान्यता, विपरीत मान्यता, रॉन्ग बिलीफ, जिसे हम कहते हैं रॉन्ग बिलीफ। तो ये रॉन्ग बिलीफ जो है वो एक नहीं, कई सारी गलत मान्यताएं, कई सारी मिथ्या मान्यताएं, कई सारी विपरीत मान्यताएं हमारे भीतर में आज से नहीं, अनादिकाल से है। और ये सारी मिथ्या मान्यताएं कौन सी है और इस मिथ्या मान्यता को हमें किस प्रकार दूर करना है, इसी विषय को हम कल आगे बढ़ाएंगे। जिन आज्ञा से अधिक कम अधिक विपरीत अगर कुछ भी कहा हो तो अरिहंत अनंत सिद्ध केवड़ी प्रभु आपकी साक्षी से तस्य मिच्छामि दुक्कड़म। JAIN STUDY द्वारा किया गया ये प्रयास, इसके बारे में आपके सूचन, आपके अभिप्राय मोस्ट वेलकम है। कोई भी प्रश्न आप पूछना चाहे तो आप कमेंट के द्वारा आप पूछ सकते हैं। बाकी इस लॉकडाउन के समय में stay, stay, stay safe and stay healthy और ज़्यादा से ज़्यादा समय हम धर्म आराधना करें, सत्संग करें, स्वाध्याय करें और स्वभाव में स्थिर रहें। जय जिनेंद्र।